हेलो गाईज, विल्कुम बैक टो वाईशायास, मैसल्फ मिलसी और इस वाले वीडियो में हम एक और पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं, तो उसके पिछले वाले वीडियो में हमने देखा कि जो पार्टिसिपेंट्स थे, ठीक है, उन्होंने मुवमेंट को कैसे देखा, कौन स पिछले वाले वीडियो में बात करी थी, जो पूरर सेक्शन अफ पीजेंट्री है उनके बारे में, और जो लैंडलोड और जो रिच पीजेंट्स हैं उनके बारे में, तो मैंने आपको यह बताने की कोशिस की थी, कि जो जो स्मॉल टेनेंट्स थे, उनके अलग दिमांड जो रिच पीजेंट्स से लाइक पतेदार थे, कुछ जाच थे, उत्तर प्रदेश के, ठीक है, उनके अलग अपने डिमांड थे कि रिवन्यू को कम कर दो, इतना नहीं वे पा रहे हैं, तिन अगें, उनसे भी ज़्यादा पूरर सेक्शन थे पीजेंट्री में, उनका यह कि रिवन्यू को कम तो करो ही, लेकिन जो हमारे जो रहे गए हैं, जो अभी तक हमने इनको रेंट नहीं पे किया है, उसको रेमिट कर दिया जाए, इनके रिवान थे, और बाद में आप देखोगे, जो यह पूरर सेक्शन है, वो थोड़े तो अक्टिव होंगे पहले, और क्योंकि जब यह नो रेंट कैमपेन आया था, तो इसका सपोर्ट कॉंग्रेस ने उटने अच्छे तरीके से नहीं किया था, ठीक है, जिस वज़े से कॉंग्रेस और जो पूरर पीजेंट्री थी, इनके बीच में टसल सा स्टार्ट हो गया, तो इन लोगोंने भी मना कर दे रेंट कि नहीं कर रहा है, उतना अच्छे से लोगोंने पार्टिसिपेट नहीं किया, और अगें टॉकिंग अबाउट यह किया नहीं वाँ पिछले वाले वीडियो में बताया था, कि जब सिब डिस्वेडिन्स मौमेंट को विद्रॉख करा गया, तो इन लोगों का जो ड उन्होंने इसको कैसे रियाक्ट किया, उन्होंने कैसे रिस्पॉंड किया, ठीक है, वहां पे civil disobedience movement कैसे काम किया, तो first world war के टाइम पे, एक सिकंड, during the first world war, not getting the first world war, during the first world war, जो Indian merchants थे, और जो industrialists थे, उनको बहुत ज़्यादा profit हुआ, और वह बहुत ज़्यादा partful हो गया थे, क्यों? क्योंकि first world war उस टाइम पे चली रहा था, एक साइड में, ठीक है, आप दूसरे तरफ क्योंकि उधर तो economic हालत वैसे खराब है, और जो भी चीज़े होती थी, जो भी import-export होता था, वो यही से होता था, तो obviously बात इधर profit आएगा ही, ठीक है, अब रीफोकर्ट का तो नहीं लेके जाएंगे, कुछ तो बदले में देंगे ही, तो और वहां पे बिल्कुली सब कुछ बंदो रखा था, तो यहां पे बहु उनकी discriminatory policy फिर से चाले हो गई, क्या? वो Britishers थे, वो अपने आदमियों के लिए favor का काम करते थे, मतलब उनकी favor में काम करते थे, जो बिटेंसे जो लोग हैं, जो बिटें के industrialist हैं, लंडन वगेरा के, तो वो वहां पे उनके favor में काम करते थे, not वहां पे इंडिया में ही रह जो foreign goods का import हो रहा था, उसके अगेंस्ट में, क्योंकि यह लोग जिस्ताम का बनाते से थे, लोग का import-export में होता थे, लोग को बहुत loss होने लगा था, पहली demand तो यह थी, दूसरी demand, जो foreign exchange ratio था, उसको कम करने के लोगोंने demand करी, कि आप वहां से जो समान आ रहा है, यहां प जिन दिन लोगों को business में इंट्रेस्ट था, उन लोगों ने अपने group को organize करा, और उन लोगों ने कुछ-कुछ associations मनाए, जिसमें से एक है, Indian Industrial and Commercial Congress, मैं हाइलाइट कर देती हू, Indian Industrial and Commercial Congress, 1920 में, और Federation of the Indian Chamber of Commerce and Industries, FICCI, 1927 में, इन लोगोंने set up करा, जिसके leader कौन थे, पुरशक्तम जिन दास, ठाकुर्दास और जीरी बिला, ठीक है, जीरी बिला आप करेक्ट कर ले ना इसको, उसके बाद में क्या हुआ, जो industrialist थे, उन्होंने colonial जो control कर रखा था ना, like Britishers ने इंडिया की economy पर जो control कर रखा था, उस पे इन लोगों ने attack कर दिया, attack in the sense, अपने reaction से, अपनी खरकतों के वज़े से उन्होंने attack करा, ऐसा नहीं था कि जाके डंडा लेके खड़ोगे कि आओ, हम तुमको मारते है, ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है, means उन्होंने civil disobedience movement में support करा, जिस वज़े से ये Britishers को पसंद नहीं आया, क्योंकि First World War के टाइम पे जो भी था, इन लोग के वज़े से भी था, ऐसा नहीं था कि ये लोग कुछ कर ही नहीं रहे थे, क्योंकि अगर इंडस्ट्री जी बंद हो जाती, तो जो उनलोग के डिमांड है, First World War के टाइम पे, वो कभी complete नहीं हो पाती, आप पीजन्ट आर्टीसन से कितना ही डिमांड करोगे, आप पीजन् अपनेंशल असिस्टेंस भी थी, ठीक है, मतलब से विजन्ट में इन्होंने कुछ कॉंट्रिबूशन भी दिया, उसके बाद में जो इंपोर्टेट गुड्स हुआ कर दे थे, उसको इन्होंने मना कर दिया, अब इन लोगों ने वोला कि नहीं हम खरे देंगे, नहीं हम ब किरुएर रुटेट नहीं जो, सब्सक्राइब करेती नियुक्त 1973 किरिकर फिम झालत था ठीकष्स चाहिए अबbyले भी देनाने बताया, आफुनिका इन धूट्रीम रहे लेग्या को आप दिखोगे जब राउंट आपल को manifest in B4 शी बचल में और इन्होंने लोगा, ठीक है, कि जब re-launch करा गया civil disobedience movement को तो इन लोगों ने भी उतने अच्छे से participate नहीं किया क्यों? इसके एक और reason है Congress के जो younger members है उनमे सोचलिजम वाली ideology बहुत तेजी से आगे बढ़ रही थी तो इन लोगों ये लगा कि अगर ही सोचलिजम हमाली ideology है अगर यह आगे बढ़ी तो हमारी इंडस्ट्री सब बरबात हो जाएंगी ना हो सकता है को फ्राइवेट ओनर हो अपने इंडस्ट्री का तो वह क्यों बातने जाएगा अपनी एक डिया एक पनी इंडस्ट्री के जितने भी उसकी प्रॉफित हो रहा है और दूसरों को बातने जाय दाका ऑगा अगर में हूं मेरे यहां पर कोई अब को आके बोलने कि तुम्हें फैक्टरी के जितना प्रॉफित है सब में बातना मैं क्यों बातूंगी तो कहीं न कहीं वह लोग भी ठीक थीक थे कि उन लोगों पी श्च्रगल करके वह फैक्टरी सेटप कर रहा था और बाद में अगर सोचलिजम वाली आइडेलोजी अग लोग दर गए थे कि अगर यह चीजे और ज्यादा हुई तो हमारा बिजनस नहीं डिस्राप्ट ना हो जाए इस वज़े से इन लोगों ने सेकेंड टाइम जब सिविल डिस अबिदेंस मूमेंट लांच हुआ तो इन लोगों ने मना कर दिया जो इंडेस्टियल नागपुर वाले रीजन को छोड़ करके बाकि जितने भी रीजन थे उस सारे रीजन में से किसी ने भी पार्टिसिपेट नहीं किया था इंडेस्टियल वर्किंग क्लास में से ठीक है जैसे ही इंडेस्टियल लिस्ट कॉंग्रिस के और ज्यादा नजदीक आये तो जो वर नागपुर दिजन वाले जो लोग है ठीक है उनों ने कांदियन आइडिलोजी को फॉलो करा कांदियन प्रोग्रम को फॉलो करा जैसे कि फॉरिंग गुर्थ को बार्कॉर्ट करना लोग वेजिस के अगेंस्ट में आवाज उठाना अपनी पूर वर्किंग कंडिशन के वर्कर्स ऐसे भी थे छोटा नागपुर टीन माइंस में जिन्होंने गांदी जी के कैप पहन रखे थे ऐसा नहीं था कि गांदी जी ने कोई कैप लॉंच कर रखी है पट उन लोगोंने गांदियन कैप पहन रखे यह दिखाने के लिए कि हां देखो हम हैं इस प्रोटेस् की बात कर रREकाए क्या सीम था वहां पर फेक आपने हो और या है ऑफ कर ना थे वहां ने हचते हुआ था जा जा Ju दो ढहुत हो दर्वे स zitten double aros hada data all workers की सब्सक्राइब बना पार्टी कि इतने भी मेंबश से प्र 54 24ux सिंध ने और रचान बदले में जो industrial class है उन्होंने भी कभी भी support नहीं करा दिन अगेन नापुर वाले region को छोड़ करके कि कोई भी आया नहीं वहाँ पे उसके बार अगर दूसरा important feature देखो आप civil disobedience movement का तो जो large number में women का participation आपको मिल जाएगा civil disobedience movement एक ऐसा movement था जिसमें women का participation बहुत जड़ा large scale पे हुआ था क्योंकि जब गांदी जी अपना salt march कर रहे थे उस ताइम पे बहुत सरी सी women अपने घर से बाहर आई थी गांदी जी को सुनने के लिए और सारी की सारीDD women's जितने भी इंचे पाठिसिपेट कर रहा था उन्होंने पर्टेस्ट में भी sä इसा नहीं था कि बस चलके जाना हैं साबरमथि से dandii अ collar तक जाना है साबरमति आश्रम से ऐसा नहीं था उन्होंने प्रोपर प्रोटेस्ट मार्श में भी उन्होंने पाथिसिपेट करा था उन्होंने सॉल्ट वगएरा बनाया ठीक है फॉरंग लोगोट कर दिया लिखवर शॉप को पिकेट करे गया है मैंने आपको बता था जाएंगे फिर ऐसा बिल्कुल नहीं था हाई कास्ट की फैमिली हो दोनों की दोनों जगह से लोग आते थे मतलब विमन्स आती थी तिक गांडी जी एक कॉल करने पर सारी के सारी जितने भी विमन्स समझ लिया था उन्होंने कि नेशन को सफ करना ही हमारा ड्यूटी है बट अब इस पर सीन भी थोड़ा से अलग था क्योंकि उस टाइम पर एक भी विमन्स थी भी नहीं किसी भी उसमें हमारे मौवमेंट में थी जो होम रूली मौवमेंट था अबनी वेसंग जी थी तीके सालोज़ी नाइडू जी थी और पी जगह पर कुछ-कुछ विमन्स थी ब इसके बाद भी आप देखोगे जो विमन्स थी वो नेशन को सर्फ करना ही अपनी प्राइमरी द्यूटी मानने लगी थी इस वज़े से गांदी जी ने कहा था कि ठीक है चलो कोई बात नहीं है आप यह तो कर रही हो बट आपका जो मेंन काम है वह आपका किसी की मदर हो इतना सब करने के बाद भी जो विमन का पोजिशन था वो नॉर्मल ही रहा ऐसा नहीं था कि वो लोग जो सोच रही थी वो हो गया उसके बाद ही कांदी जी ने गिवाला अपना स्टेट्मेंट दिगा था अभी जैसे मैंने पिछले अभी थूरी देर पहले आपको बताया नस्वी सेगें पहले दन अगें उसके बहुत लॉंग टाइम के बाद जो कॉंग्रेस है उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी ने अलाव कि आविमन को ठीक है आप अपनी अथारिटी को मतलब आप अपनी कोई पोजिशन होल कर सकती हो विदिन द ऑर्गनाजेशन तो फिर वहा आपटी सोचल कुछ नकोच सोची रहें कि हाँ अब अब तो कुछ हमारी साथ अच्छा होगा एक एसा ही गृप था जिनको हम अन्टच nellaam sizi जानते हैं ठीक है यस जिन को अंटचिबल से जानते हैं और जीसल्ळों एक ऐसा भी gemacht था गांडि जी पन्रटी जीऑन द Doc तो इतर पढ़ाने आई हूँ तो जो एसी के टेग्री के लोग होते हैं आज भी मैं कई जगा पर दिखती हूँ जो एस्पेशली जो विलेज वाला एर्या होता है वहां पर यह सारी चीज़ें बहुत जादा कॉमन हो जाती है ठीक है तो एक ऐसा गुरूप था अंट अचिब हैं जो कि इस अच्छी हैं जो इस आनातनीज हैं को हमारे हमारे राइट न चीन ले या फिर कोई ऐसा लौ न पास हो जाए जिसके वज़े से हमारा वे रहना मुश्किल हो जाए बट आप देखो कि महातमा गार्शी में यह डिकलेर कर आप आप महातमा गांदी जी नीकिग होना चाहिए कि अंटचिबल को गांदी जी नहीं हरीजन गुलाया था या फिर उनने का था कि या यह तो चिल्डर ऑफ गॉड ना तलब हरीजन और चिल्डर ऑफ गॉड यह स्टेट्मेंट दिया था गांदी जी ने ठीक है फिर इन्होंने सत्यागरा को और्गनाइज करवा उनके लिए टेंपल एंट्री मैंने आपको पहले बता रखा था लाइक एंचेंट हिस्ट्री जब हम करवा रहे थे उसमें भी हमने आपको बताया था जो शूद्र क्लास के लोग थे उनके साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हुआ था वही यहां पर भी हो रहा था बैसिकली वही सब्सक्रिमिनेशन के लिए जाने के लिए जाने के लिए मना कर रखा था मैंना क्या कर रखा था अलाओ नहीं था यह पब्लिक प्लेस है आप यहां नहीं जा सकते हो गांधी जी ने खुद ही टॉलेट को क्लीन करना स्टार्ट किया उन्होंने बोला कि यह जो काम है यह हमें खुद ही करना चाहिए और हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए जो यह क्लीन करनेंगे जो लोग आते हैं ना स्पेशली उनको भांगी कहा जाता था पहले जो स्वीपर और गांडी जी ने अपर कास्ट के जो लोग हैं उनको परशूट किया उनको बोला कि आप मतलब अपना थोड़ा सा माइंसेट चेंज करो और जो यह अंटचिबिलिटी है यह एक पाप से बड़ी नहीं है उन्होंने एक पॉपर स्टेटमेंट लिखा था और उन्होंने कहा कि यह जो सिन आप कर रहे हैं जो आप क्राइम कर रहे हैं आप इसको छोड़ तो यह किसी भी अंगल से सही नहीं है बट वह यह ना कि आप एक इंसान मिलकर के पूरे इंडिया का सुच नहीं बदल सकता है ठीक है आप कुछ लोगों को इंफ्लूएंस कर लो अगर कुछ भी ऐसा हुआ जिस वज़े से हम यहां पर नहीं रह पाए तो क्या होगा तो उन्होंने डर था बैसिकली उन लोग के मन में तो उन लोगों ने क्या किया उन लोगों ने अपने आपको और्गनाईज करा उन लोगों ने रिजॉर्व सीट मांगना स्टार्ट कर अब यह लोग मांगना स्टार्ट कर दिये तो इन लोगों को ने कोई मूड में था नहीं ऐसा ने था कि लोग चाहते देना ऐसा कुछ भी नहीं था और ऐसा भी नहीं था कि कोई गलत इंटेंशन से नहीं देना चाहरे हो कंट्री डिवाइड होता थी न अब देखा ना मु सब्सक्राइड है उनकी प्रॉब्लम को जितने भी उनके सोचल डिसाबिटी वाली प्रॉब्लम है उन सब को सॉल्फ करेंगी डलिक पार्टिसिपेशन जो इस वज़े से लिमिटेड रही स्पेशली जो महारास्टर और नागपूर वाला रीजन है इन नोनों को छोड़ कर कि वहां वाले एरिया को छोड़ करके बाकी एरिया की जो डलिट पाटिसिपेशन है वो भी और जो इंडस्ट्रियल क्लास है वहां के जितने भी लोग थे उन्होंने पाटिसिपेट नहीं किया था तो वहां पे लिमिटेड रहा था फिर आगे उठके आएंगे डॉक्टर भीम राओ अमेडिकर जी मैं बहुत रस्पेक्ट करती हूं इनकी दिल से ठीक है इन्होंने दलिट्स को अगनाइज करा और एक असोसियेशन बनाया जिसका नाम था डिप्रेस्ट क्लास असोसियेशन इन्होंने बनाया था इनकी क्लाशेस हो गय थे महत्मा गांडी जी के सा कर दिया कि हाँ ठीक हम आपको separate electorate देंगे तो गांडी जी को लगा कि यार यह क्या हो रहा है यह तो नहीं होना चाहिए तो गांडी जी ने कहा fast unto death अब जब तक आप अपने डिमांड वापस नहीं लेंगे और जब तक आप इस डिमांड की जो क्राइडिया है वाप उनको सब को वापस नहीं लेंगे मैं तब तक खाना परना नहीं खाऊँगा फ़ले से मरी मौती नहीं हो जाए गांडी जी ने ऐसा कहा उनको यह लगता था कि जो separate electorate अगर वो दे देंगे तो यह integration चल रहा है न सोसाइटी में वह बिल्कुल slow down हो जाएग और वो किसी काम का नही सब्सक्राइगा फिर जो कंट्री जो चोटे चोटे पार्स में डिवाइड हो जाएगी ऐसा लगता था महात्मा गांडी जी को बिल्कुल सहीं लगता था जो अम बेडिकर जी है वो अल्टिमेटली उन्होंने क्या किया कि कि गांडी जी के जो पोजिशन ते उसको एक्स त कि कि आगे श Jewish जी का और गार्फ करेंगे उसको तार्स भिरिक चाहरे कि को 안녕 अबड़तों कि अध्या एंगी तो two जी किया क्व करन्ने तो आज सब्यांड़लोंगता है बड़ा जाइद देन वाट पता हो इसको कि टाई हो सेंगा तो संब्सक्त का सब्सक्राइग इन जब सब ने देखा कि गांडी जी की खराब होती जा रही है तो इन लोगों ने गांडी जी के डिमांड को एक्षेप्ट कर लिया अमेडिकर साब जो थे उन्होंने फाइनली कॉंप्रमाइस करा पुना पैक्ट साइन हुआ सेप्टेंबर 1932 में सेप्टेंबर 1932 में एक पुना पैक्ट साइन हुआ था ठीक है बाद में इस डिप्रस्ट क्लासिस को हम लोगा स्चेडिूल कास के नाम से जानते हैं इनको रिजर्व्ट सीट मिल गए प्रोवेंसियल और सेंट्रल लेजिसलेटिव कांसल में ठीक है बट हां उनको सेपरेट इलक्टोरेट नहीं दिया गया उनको सीट दे दिया गया कि हां रिजर्व करके देंगे आपको रिजर्वेशन मिले गया आपको बट आपको सेपरेट इलक्टोरेट नहीं दिया जाएगा आप वैसी वोटिंग होगी जैसे हमारे हां होती है बात करें अगर Muslim political organization के बारे में इंडिया में तो क्योंकि जैसे मैंने बताया जो non-cooperation movement था non-cooperation khilafat movement जो था उस ताइम पे large section जो थे Muslim के उन्होंने participate किया था क्यों? reason मैंने बताया था आपको क्योंकि First World War के ताइम पे तो कि अगर्मान टर्की हार किया था वहां के जो caliphate थे जो उनके धर्मगुरू होते है Muslim के खलीफा ऐसा रूमर था कि उनके खिलाफ एक भाश पीस ट्वीटी साइन करवाई जा रही है अहला दंगा फसाद यह सब नहीं हुआ और आप देखोगे जैसे ही यह नॉन कोपरिशन खिलाफत मुवमेंट डिकलाइन हुआ वैसे ही लाज सेक्शन ऑफ मुस्लिम्स ऐसे थे जिनों को यह लवा कि नहीं कॉंगर्स हमारे लिए नहीं है कॉंगर्स एक हिंदू सुसाइटी मतलब एक हिंदू ग्रूप है ठीक है जो की रिलीजिन पर बेस्ट है चल भी कुछ वैसा रहा था मैंने कहा ना कि यह जो complete 19th or 20th century आपके भूप में दे रखा है वो बहुत ही बहुत एक सिंपल लाइन में दे रखा है क्यों तो कि अब यह को कमा वहां पर जो को मैं से बहुत होत सर्साइस के अःसे थे जो की सीधा हिंडूइजिन को प्रमोट कर रहे थे तो उन्होंने स्टार्ट करना स्टार्ट करी थीक है आशिव जी की पूजा करना स्टार्ट करी कुछ नैशनलिस्ट ग्रॉप्स भी मनने लगे हिंदू रिलीजन पर जो बेस्ट थे, लाइक हिंदू महासभा थीक है बहुत सारे God and Goddesses की पूजा होने लगी तो जो मुस्लिम थे ना अलड़ी वह मतलब इतना होने के बाद तो कोई भी अपने आपको वहां से एक्स्लूट कर लेगा ना भोले का कि हम हमारा तो कोई काम ही नहीं है जब यहां पर सबका सब रिलीजन पर ही बेस्ट है तो वहां से सब्सक्राइब कर लेगा तो कोई फाइदा हुआ नहीं तो कोई फाइदा हुआ नहीं ठीक है जो इंपॉड़न्ट डिफ्रेंसेस थे एक्चुली वह प्रॉब्लम यह थी ना कि उन लोग को अलगी कंट्री चाहिए थी वह लोग पाकिस्तान के डिमांड में थे ठीक है लाइक मौमाद अली जिन्ना वागेरा जो है सबसे बड़ा रोल तो इन ही कर रहा है मैं य यह नहीं बोलूगी कि अके लिए नहीं कर रहा है बट हाँ यह मेजर रोल प्ले करें हैं कंट्री को डिवाइट करने में क्योंकि इन्हों नहीं डिमांड करी थी फॉर सेपरेट एलेक्टोरेट और मुसलिम्सको रिजर्फ सीद देने के लिए सेंट्रल एसेंबली में और जो यह नहीं कि अगर गया था कि जो जो मुसलिम डॉमिनेटी प्रोविंसे जैसे कि बैंगौल है पंजाव है ठीक है अभी उस तक पूरा इंडियन सब कॉंटिनेंट था अभी तो डिवाइट हो रखा है ना बंग देश अलग है तो इस ता कुछ नहीं था डिविजन नही तो इन लोग का एक कॉर डिमांड था कि जो जो मुसलिम डॉमिनेटेट एरिया मतलब प्रोविंसे हैं राइक पेंगौल है पंजाब है और सब में अब प्रपोर्शन की बिसिस पे हमें वोटिंग राइट्स तो ठीक है मतलब वोई सेपरेट एलेक्टरेट मांग रहे हैं जाधा इसमें घुसों मत्रिकी चीजे समझ में नहीं आएगी नेगोसियेशन करने की कोशिस करी इन लोगों ने बट इसके बाद कोई फायदा नहीं हुआ देन ओल पाटी कॉन्फरेंस हुआ 1928 में जहां पे हिंदू महासभा जो थाना वो स्ट्रॉंगली अपोस करा इस कंट्री चाहिए जैसा ही civil disobedience movement स्टार्ट हुआ वहाँ पे एक suspicion और distrust का महौल बन गया था सारे की सारे जितने भी अब इस्कुंध एसे भी थे जो अपना concern expres कर रह्या थे , आपने Muslim, क्यो kadar Muslim minority में थे नहां , पहले इंठिया में थे , तो बहुत सारे जो इपना जू ना एक्सपरिस की अटमे आपूर्टिया जी थे आपनी धी अपना पना Robot कर रहे थी उनकु ए ठेक्स Jamalic कोशिस करूंगी लास्ट वाले पार्ट में खतम हो जाता तो बहुत अच्छी बात है वाना दो पार्ट में और वाइट कर देंगे फिर चाप्टर यह पर खतम हो जाएगा तो आगे बढ़ने से पहले में इस वीडियो को एंड करने से पहले एक कि इंपरें इंफरमिशन एज उजवल कि जो भी एस्पिरेंट सीरेस हो करकी यूपीसी के प्रेपरेशन करना चाहते हैं वह यहां पर दिये कि वाट्साप नंबर पर हमारे वाइच और को कॉंटाट कर सकते हैं आप एक बार सर को कंटैक्ट कर लो बेनिफित आपका ही होगा आप सर को इंस्ट्रग्राम पर भी मेंसेज कर सकते हो और यहां पे टीचर्स बस दिख रहे हैं बट यहां पर सर ना खुदी रिप्लाइ करते हैं सर की परसनल मेंटर्शिप प्रवाइड कर आई जाती हैं सो हर 90% सुडेंट थे जिनोंने प्रिलिम्स इग्जामिनेशन कॉलिफाई कर रहा था और उन्होंने 90 प्लस या फिर 80 प्लस मार्क्स नोंने से क्यूर कर रहा था तो आप सर को एक बार मैसेज कर लो सारे चीज़े आपको वहाँ से पता चल जाएंगी सो थैंक्यू थैंक्यू वे